acetophenone का iupac name लिखना सीखेंगे। तो दोस्तों पहले हम इसका स्ट्रक्चर बना देते हैं। इसमें रहता है आपका दोस्तों बेंजीन और यहाँ पे जुड़ा हुआ रहता है आपका कीटोन, यानी इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ। देखिए ये आपका benzene C double bond O C H three, ठीक है। कार्बन कितने बॉन्ड बनाता है? फोर बॉन्ड बनाता है, वन टू थ्री फोर, इसके वन और थ्री हाइड्रोजन फोर, ओके। अब इसका iupac name लिखना है सर। तो iupac name लिखने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर ध्यान रखें आपका जो पेरेंट चैन है वो कौन बनेगा, यह पेरेंट चैन बनेगा। iupac name लिखने के लिए पहला स्टेप क्या होता है, पीसी, यानी पेरेंट चैन को सेलेक्ट करना होता है। पेरेंट चैन वो रहेगा जिसमें आपका फंक्शनल ग्रुप हो। यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप किसमें है, इसमें है, जो इससे बेंजीन से जुड़ा हुआ जो आपका ब्रांच है, ठीक है। तो इसको पेरेंट चैन सेलेक्ट कर दिया। उसके बाद दूसरा स्टेप क्या होता है दोस्तों, पेरेंट चैन को नंबर देना, नंबरिंग करते हैं उसकी। नंबरिंग उस साइड से करेंगे जिससे आपका इस फंक्शनल ग्रुप को कम से कम नंबर मिले, पहली प्रायोरिटी ये रहेगी। उसके अलावा आपका जो जुड़ा हुआ प्रतिस्थापी है, देखिए पेरेंट चैन से जो भी जुड़ा हुआ रहता है उसको हम क्या कहते हैं, सब्सटीट्यूट यानी प्रतिस्थापी कहते हैं, उसको भी कम से कम नंबर मिले। तो हम यहाँ से नंबरिंग शुरू करेंगे, वन टू, ओके। देखिए जब यहाँ से शुरू करते हैं तो इसको कितना नंबर मिल रहा है, आपका एक नंबर मिल रहा है, और इस कीटोन को भी क्या मिल रहा है, एक नंबर मिल रहा है। अब उसके बाद देखिए ध्यान रखें हमेशा पेरेंट चैन का नाम जो है वो आपका सबसे लास्ट में लिखा जाता है। तो पहले किसका नाम लिखते हैं, इससे जुड़े हुए प्रतिस्थापी का। बेंजीन का प्रतिस्थापी के रूप में हम नाम क्या लिखते हैं, कहाँ पे जुड़ा हुआ है, एक नंबर पे जुड़ा हुआ है। कौन जुड़ा हुआ, बेंजीन। बेंजीन का सब्सटीट्यूट के रूप में नाम क्या लिखते हैं, अपना लिखते हैं दोस्तों फेनिल लिखते हैं, ओके। अब पेरेंट चैन में कितने कार्बन है, एक दो, दो कार्बन के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, आपको या प्रीफिक्स एथ यूज़ करते हैं। कार्बन कार्बन के बीच कौन सा बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड है, तो सिंगल बॉन्ड के लिए सफिक्स क्या होता है, ए एन ई प्लस यहाँ पे कीटोन जुड़ा हुआ है तो कीटोन का सफिक्स होता है ओ एन ई। जब ये ओ एन ई जुड़ता है तो इसका ई गायब हो जाता है, केवल क्या आता है, ए एन आता है। और ये कीटोन आपका कहाँ जुड़ा हुआ है, एक नंबर पे जुड़ा हुआ है, तो वन ओके, तो इस प्रकार से आपका ये इसका iupac name हो जाता है one phenyl ethane one one.